खबरीवा से है जहां नगर निगम वार्ड की क्रमंग 15 में लगी जियोला बस्ती के लोगों के लिए इस्थाई पटा की मांग को लेकर पूर प्रत्याशी इंजीनियर दीपक पटेल ने रैली निकाली और इस्थाई पटे की मांग की है प्रदेशन कारियों के द्वारा जो तक्ति ली गई थी उसमें साफ लिखा है कि पट्टा दो या फासी इस्थानी लोगों ने पट्टे की मांग को लेकर ग्यापन सौपा है वहीं आम आदमी पार्टी से महापौर का चुनाव लड़ चुके इंजीनियर दीपक ने कहा कि अगर एक मां के अंदर प्रशासन बस जिसके चलते अब आम आदमी पार्टी जिवला बस्ती के लोगों के साथ उग्र आंदोलंग करने की चितावनी दी है आईए आपको सुनाते हैं आप पार्टी से प्रत्यासी रहे दीपक पटेल ने क्या चितावनी दी है कई बारा स्वासन में प्राफ्त हुआ है पर अभी तक प्रत्त प्राफ दी हुआ है इस तरह से उपर से आधिये से विजल से तरह पक्ता बिदरिट जा ज़ोग यानि अनुचित आज हम लोग आमादमी पार्टी के लोग जीवला बस्ती के लोगों के साथ में लगातार जिस तरह से जीवला बस्ती को पूरी तरह से नया संगत में न रखकर लगातार जब चुनाओ विजेपी और कॉंग्रेस चुनाओ लड़ते हैं तो उनके पास जाते हैं उनको यही कहते हैं कि जिस दिन चुनाओं खतम होगा अगले दिन आपका पट्टा आपके घर पर होगा उसी पट्टे की लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग यहाँ आप लोगों के बीच में उपस्थित हुए है महत्पूर्ण चीज यह है कि प्रधान मंत्री आवास योजना से कई लोगों को वहाँ पर घर भी प्राप्थ हुए है कई लोगों को अई स्थाई पट्टा कुछ दिनों पहले बिगत कुछ बरसों में दिया जा चुका है पर जब इस्थाई पट्टे की बात आती है तो आज तक जूला वस्ती के लोग अपने अधिकारों के लिए लगाता लड़ रहे हैं सतर साल से ये लोग वहाँ पर रह रहे हैं और ऐसा पता लगा है जिस तरह से पता नहीं आज के जबलपूर के जो बैपारी यहाँ पर आये हुए है रिवा के अंदर जिस तरह से सिविल लाइन को पूरी तरह से बेचने का काम यहाँ के इस्थानी विधायक से लेकर और कॉंग्रेस के महापाव लगातार कर रहे हैं उन ऐसा इन लोगों को लग रहा है कि बहुत जल्द जूला बस्ती में भी बुल्डोजर चलने वाला है और गरीबों का अस्याना फिर से संकट में आने वाला है आज उसकी लड़ाई लड़ने के लिए आज हम लोग यहाँ पे उपस्थित हुए है वहाँ पे लगभग दो से ठाई सो परिवार ऐसे हैं जो आज भी पट्टे के लिए निरंतर संगर्स कर रहे हैं हमारे जो ग्यापन पत्र में माग है कि 30 कारी दिवस के अंदर यदि पट्टा प्रदाय है तो कोई कारवाही नहीं की जाती है तो अभी तो हम लोग कम संख्या में उपस्थित हुए हैं आने वाले टाइम में हम लोग यही पे टेंट पंडाल लगा कर और क्योंकि अब कुछ दिनों बाद वहाँ तो बुल्डोजर चलने ही वाला है तो हम लोग कलेक्ट्रेट में ही अपना घर बना कर रहने का काम करें मुझा हुए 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 है